हमारे पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि डेंटल ब्रिज क्या होता है, किस कंडीशन में ये ट्रीटमेंट की जा सकती है और एग्जैक्टली डेंटल ब्रिज की लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या होती है। आज के इस एपिसोड के अंदर मैं आपको डेंटल ब्रिजेस के टाइप्स के बारे में बताने जा रही हूँ, उसके टाइप्स कौन-कौन से होते हैं। तो चलिए आज के इस एपिसोड को हम स्टार्ट करते हैं। मैं Dr. Chaitali dental talk इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। डेंटल ब्रिजेस की लाइन ऑफ ट्रीटमेंट के चार टाइप्स होते हैं। एक ट्रेडिशनल ब्रिज, दूसरा cantilever bridge, तीसरा maryland bridge और चौथा इम्प्लांट सपोर्टेड ब्रिज। आइए अब हम देखते हैं किस कंडीशन में dentist traditional dental bridges advise करते हैं। ये समझने के लिए इस इमेज में देखिए, यहाँ पर इस व्यक्ति का एक दांत नहीं है, तो ऐसे में गैप वाले दांत के जो साइड के दो दांत हैं उनके ऊपर कैप लगाकर उनका सपोर्ट लेकर मिसिंग दांत रिप्लेस होता है। ऐसे ब्रिजेस को हम ट्रेडिशनल डेंटल ब्रिज कहते हैं। cantilever bridge, इस ट्रीटमेंट की मदद से हमारे पीछे के जो दांत होते हैं अगर वो मिसिंग हो तो मिसिंग दांत के एक ही साइड के दांतों का सपोर्ट लेकर मिसिंग दांत रिप्लेस किया जाता है। इसी ब्रिज को हम cantilever bridge कहते हैं। लेकिन मोस्टली ये ट्रीटमेंट dentist किसी पेशेंट के लिए ज़्यादातर प्रेफर नहीं करते, क्योंकि इस ब्रिज में एक ही तरफ से सपोर्ट लिया जाता है, जिस वजह से इस ब्रिज का लाइफ स्पैन थोड़ा कम हो जाता है। तीसरा टाइप है maryland bridge. इस ट्रीटमेंट के अंदर अगर आपके दांतों में किसी एक दांत का गैप है तो उस गैप में साइड के दांतों का पीछे से सपोर्ट लेकर मिसिंग दांत रिप्लेस किया जाता है। इसके लिए ये इमेज में देखिए, इस इमेज में यहाँ पर ये ब्रिज है और साइड में पीछे की तरफ से दोनों दांतों का सपोर्ट लिया गया है। मोस्टली ये जो ब्रिज है वो आगे के दांतों को रिप्लेस करने के लिए लगाया जाता है, लेकिन इस दांत के साथ आपको थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ती है। इस ब्रिज के साथ आपको डायरेक्टली कोई हार्ड चीज़ नहीं खानी है, लेकिन अगर आपका आगे का एक दांत मिसिंग है उसके लिए ये बेस्ट ट्रीटमेंट है। चलिए अब हम बढ़ते हैं चौथे नंबर के ब्रिज की तरफ, वो है इम्प्लांट सपोर्टेड ब्रिज।
इसमें हड्डी के अंदर इम्प्लांट डालकर उसके सपोर्ट से दांत बिठाए जाते हैं। जिनके सारे दांत गिर गए हैं या पीछे के दांत मिसिंग है, ऐसे पेशेंट्स के लिए ये बेस्ट ट्रीटमेंट है। ये जो डेंटल ब्रिज है वो बहुत ही मजबूत होता है और बाकी सारे ब्रिजेस की कंपैरिजन में इस ब्रिज का लाइफ स्पैन बहुत ही ज़्यादा होता है। इसीलिए dentist ज़्यादा करके पेशेंट को इम्प्लांट सपोर्टेड ब्रिज ही एडवाइस करते हैं। तो ये हो गए डेंटल ब्रिजेस के चार टाइप्स। अगर आपको भी दांतों में इनमें से कोई समस्या है और आप भी डेंटल ब्रिजेस की ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं तो बेझिझक करवाइए, लेकिन फिर भी इस ट्रीटमेंट को लेकर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और Dental Talk इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।